क्या आपको या फिर आपके किसी जानने वाले परिचित को गृध्रसी sciatica की बीमारी है, जिसमें कमर से लेकर पैर तक वो दर्द से कराहता रहता है? तो जी हाँ, रुकिए और ये वीडियो पूरा देखिए। नमस्कार, मैं वैद्य pankaj, स्वागत है आपका Ultimate ayurveda चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं पारिजात के बारे में। आप देख सकते हैं, इसे मॉडर्न शब्दों में नाइट जैस्मिन कहा जाता है, क्योंकि ये बहुत ही सुगंधित होता है। वाह। अब हम चर्चा करेंगे इसको और क्या-क्या कहा जाता है। तो पारिजात को आम शब्दों में हरसिंगार भी कहा जाता है और आपके आस पड़ोस में यह औषधीय गुण से भरपूर औषधि मिल जाएगी। तो इसका सबसे ज़्यादा उपयोग क्या होता है आयुर्वेद दृष्टिकोण से? यह जो पौधा होता है, यह पौधे और वृक्ष दोनों फॉर्म में अवेलेबल रहता है। हमारे प्रकृतिक में यह छोटे और बड़े दोनों फॉर्म में अवेलेबल है। यह हमारे आयुर्वेद के दृष्टिकोण से कफ वात अग्नि होता है, मतलब कफ और वात को कम करने वाली औषधि होता है। यह रामबाण इलाज है sciatica, जिसे हम आयुर्वेद के भाषा में गृध्रसी कहते हैं। यह शोथहर होता है, वेदना स्थापक होता है, दर्द को कम करता है। जब भी आपके शरीर में या किसी व्यक्ति के शरीर में घुटने से लेकर कमर तक कहीं भी सूजन की अवस्था होती है तो यह उस सूजन को कम करता है, अर्थात शोथ का हरण करता है और यह वेदना को कम करता है। मेनली जब हम देखते हैं गृध्रसी के बारे में बात करते हैं, गृध्रसी एक ऐसी अवस्था होती है जिसमें व्यक्ति की जो चाल होती है वो गिद्धवत हो जाती है। तो यह दो प्रकार के होते हैं, एक वातज और एक वात कफज। तो वात कच-, कफज अवस्था के लिए यह रामबाण इलाज है। तो अब इसका उपयोग कैसे करना है हमें? आपके आसपास इस तरह के अगर हमें पौधे देखने को मिले तो आपको क्या करना है, इसके पत्तों को धुल के उबालना है, क्वाथीकरण करना है और उसे खाली पेट सुबह पान करना है। आप देखेंगे अगर चार से पाँच दिन भी आपने इसका पान किया तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। परंतु इसका उपयोग करने से पहले, क्योंकि मैं एक आयुर्वेद वैद्य हूँ, एक आयुर्वेद चिकित्सक हूँ, तो मैं ये ज़रूर बोलूँगा कि आप इन औषधियों का उपयोग करने से पहले एक बार अपने नज़दीकी आयुर्वेद चिकित्सकों से सलाह जरूर लें, क्योंकि हर रुग्ण की अवस्था अलग-अलग हो सकती है। सबसे मेन है उसकी अग्नि, तो अपनी अग्नि की अवस्था देखकर आप इसका उपयोग करें। परंतु मैंने अपने जितने भी रुग्णों में, अपने कुछ अनुभव के दौरान जितने भी रुग्णों में इसका उपयोग किया है, इसके पत्तों का क्वाथ बना के जिनको भी पिलाया उसको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। तो बने रहिए हमारे इस सीरीज़ में जिसमें, जिसका नाम है औषध दर्शन, द्रव्य दर्शन। तो हम इसमें आज हमारे जो चर्चा का विषय था पारिजात, हमने बताया पारिजात के औषधि उपयोग के बारे में, और अब हम आगे बताएँगे आपको और भी अन्य औषधियों के बारे में। धन्यवाद। जय आयुर्वेद।